ममता जैन जबेरा से आपके श्री चरणों में अपनी शंका रख रही हैं। हे गुरुदेव, हम शुद्धि के वस्त्रों को सोलह कहते हैं, तो यह सोलह शब्द कैसे बना और यह किस भाषा का शब्द है, कृपया समाधान करें गुरुदेव।
सोलह शब्द, यह सोलह शब्द जो है सोलह की संख्या के लिए है। सोलह प्रकार की यहाँ पर बात को समझना है अपन को। आचार्यों ने नवदा भक्ति और सात दाता के गुण बताए हैं। आपको ने यह श्लोक भी पढ़ा होगा, नव पुण्य ही प्रतिपत्ति सप्त गुण समाहितेन शुद्धेन। इसमें दोनों बात आ गई, नव पुण्य ही प्रतिपत्ति, नौ प्रकार की जो नवदा भक्ति होती है और सात प्रकार के गुण दाता के होते हैं। इस प्रकार से नौ और सात को मिलाते हैं तो सोलह बन जाते हैं। यह सोलह चीज जो है श्रावक के अंदर होना चाहिए, वही दाता जो है दान देने का अधिकारी होता है। अब सोलह जो शब्द है ये देखा जाए तो यह फारसी शब्द है जिससे वह उत्पत्ति हुई है। मतलब सोलह प्रकार की शुद्धि भी होती है, द्रव्य, क्षेत्र, काल और भाव, ये चार शुद्धि, और द्रव्य की भी चार प्रकार की शुद्धि, काल की भी, क्षेत्र की भी और भाव की। तो इस प्रकार से ये सोलह वैसे भी बन जाते हैं। तो सोलह की संख्या वह भी पूर्ण हो जाती है। मेरे अनुसार तो यही है कि नवदा भक्ति और सात जो दाता के गुण हैं, विवेक है, क्षमा है, श्रद्धा है, ये सब दाता के गुण होते हैं। ये सोलह प्रकार के। और नवदा भक्ति में पड़गान है और उच्चासन है, पात प्रक्षालन है, नमस्कार है, पूजा है, मन शुद्धि, वचन शुद्धि, काय शुद्धि और आहार जल शुद्ध है। तो इस प्रकार से सोलह जो बातें हैं इसको अपन सोलह कहते हैं। हमें जल शुद्धि, मन शुद्धि आदि तो करती हैं, लेकिन ये सोलह प्रकार की जो शुद्धि है, यह शुद्धि रखने वाला व्यक्ति ही जो है साधुओं को, मुनियों को, त्यागी व्रतियों को क्या कर सकता है, दान देने का अधिकारी होता है। इस प्रकार से यह सोलह शब्द का अर्थ होता है।
चक्रेश जैन अलवर से आपके श्री चरणों में अपनी शंका रख रहे हैं। हे गुरुदेव, जैसे तीर्थंकर नाम कर्म प्रकृति है, ऐसे गणधर चक्रवर्ती वगैरह नाम कर्म की प्रकृति होती है या नहीं, कृपया समाधान करें गुरुदेव।
तीर्थंकर प्रगति जैसे नामकर्म की प्रगति है, ऐसे कोई गणधर नाम की कोई प्रगति नहीं है, और ना ही ऐसे कोई चक्रवर्ती नारायण प्रति नारायण नाम की कोई प्रगति है।
नाम कर्म की। ये मात्र तीर्थंकर नाम कर्म की प्रगति जो है वो बहुत विशेष प्रगति है, महापुण्य की प्रगति है। क्योंकि तीर्थंकर जिनसे धर्म तीर्थ की स्थापना होती है, इसलिए उनके लिए तीर्थंकर प्रगति की तो बहुत जरूरत है। गणधर के लिए कोई कर्म की प्रगति की जरूरत नहीं है। गणधर तो श्रुत ज्ञानावरण कर्म के विशेष क्षयोपशम से, ध्यान रखना, श्रुत ज्ञानावरण कर्म का बिल्कुल विशेष क्षयोपशम हो तो वह जीव जो है मुनि बनकर के गणधर पद को प्राप्त हो जाता है। इसलिए कोई नाम कर्म की प्रगति की आवश्यकता नहीं है गणधर को। इसी प्रकार से चक्रवर्ती नारायण, प्रति नारायण आदि जो हैं, इनके लिए सातावेदनी कर्म का विशेष उदय हो तो जिसके उदय से यह चक्रवर्ती नारायण, प्रति नारायण जैसे परम पुण्यशाली जीव उत्पन्न हो जाते हैं। तो इस प्रकार से तीर्थंकर नाम कर्म जैसे विशेष प्रगति इनकी नहीं हुआ करती है।
Nemichand Jain greater Brajeshwari ring road से आपके श्री चरणों में अपनी शंका रख रहे हैं। परिसह और उपसर्ग में क्या अंतर है? दंश, मशक, स्त्री परिसह एवं वध को क्या उपसर्ग में गिना जा सकता है या नहीं? कृपया समाधान करें गुरुदेव।
उपसर्ग और परिसह, देखिए जिनको कर्म के उदय से लाया जाता है वो तो परिसह हैं। हम स्वयं ही इस प्रकार से कार्य करते हैं जिनके कारण हमारे लिए परिसह होते हैं। जैसे भूख लग रही है, हम भोजन नहीं कर रहे हैं, तो हम भोजन को जीत रहे हैं ना, तो क्षुधा परिसह जय कहलाया। ये हमने अपने आप के संकल्प से इसे प्रकट किया है। इसी प्रकार से तृषा आदि का, अब दंश मशक मतलब मच्छर, मच्छर काट रहा है, हम उसको भगा नहीं रहे हैं, हम भगा सकते पर भगा नहीं रहे हैं क्योंकि मानना नहीं चाहते हैं, तो वह उसके द्वारा जो काटा जा रहा है हम उसको सहन कर रहे हैं अपनी शक्ति के कारण। इसी प्रकार से स्त्री परिसह है कि स्त्री कोई जो है कोई मुनि पर उपसर्ग करे, किसी प्रकार का ऐसा आचरण आदि कार्य करे जो योग्य नहीं है, और उसके लिए भी मुनिराज जो है क्षमता भाव से जीतते हैं, तो वह जो है क्या है, स्त्री परिसह जय को भी जीतते हैं। तो इस प्रकार से समस्त परिसहों को जीतते हैं। उपसर्ग जो है कर्म के उदय से किसी प्रकार से कभी अचानक देवकृत, मनुष्यकृत, तिर्यंचकृत जो है दुख के कारण उत्पन्न होते हैं, वो सभी के सभी उपसर्ग कहलाते हैं। तो इस प्रकार से जो आ जाते हैं वो उपसर्ग हैं, और जो लाए जाते हैं, यदि आप ऐसे कार्य कर रहे हैं जिसके कारण वो आते हैं तो वो परिसह कहलाते हैं। इस प्रकार से यह परिसह जो है वध, आपने पूछा है वध, तो जो भी आपका वध कर रहा हो तो वो वध भी जो है वो आपके लिए उपसर्ग में ही आएगा।
सुषमा रूगे हॉस्पिटल कर्नाटक से आपके श्री चरणों में अपनी शंका रख रही हैं। हे गुरुदेव, संसारी जीव की जब आयु पूर्ण होने लगती है तो उसे किस प्रकार उसका ज्ञान होता है और आयुबंध का ज्ञान कैसे होता है, कृपया समाधान करें गुरुदेव।
किसी भी जीव की पूर्ण आयु का पता विशेष ज्ञानी को ही पता कर सकते हैं। जैसे देव हैं, देव की माला मुरझाती है तो पता चल जाता है कि वे छह महीने आयु जो है शेष बची हुई है। तो अज्ञानी जो है वह रोता है, पीटता है, ज्ञानी जो है और धर्म ध्यान करने लगता है। मनुष्यों में भी किसी किसी को यह एहसास हो जाता है कि अब मेरी आयु जो है वो समाप्त होने वाली है, तो वह सब कुछ त्याग कर देता है, पुण्य में लग जाता है, धर्म कार्य में लग जाता है। कुछ लोग जीव होते हैं जिनको विषय वासनाओं के संस्कार ज़्यादा होते हैं, सांसारिक आसक्तियाँ ज़्यादा होती हैं, उनको इस बात का एहसास नहीं हो पाता है कि मेरी आयु जो है अब पूर्ण हो रही है, तो वो आशाओं में ही जीते हैं, आसक्ति में ही जीते हैं और मरण को प्राप्त कर जाते हैं। तो हमें यदि अपनी आयु का पता करना हो कि अब कितनी आयु शेष बची है, तो आप क्या करें? आप तो धर्म ध्यान करो, अपनी तैयारी रखो, जिस समय आयु समाप्त होना चाहे हो जाएगी, आपकी तैयारी हमेशा है। महानुभाव, आयु तो हर समय घट रही है, श्वासोच्छ्वास हमेशा हर समय घट रहे हैं और हम अपने मनुष्य जो पर्याय है उसको भी समाप्त कर रहे हैं धीरे धीरे। तो आप अच्छे कार्य में लगे रहें, प्रति समय है जिनेन्द्र भगवान की आराधना, उनका स्मरण, उनका ध्यान करते रहें। और हमें आयु का पता नहीं करना है, हमें तो अपने भावों का पता करना है। हमारे भाव शुद्ध और निर्मल रहें, इस बात का हमें ध्यान रखना है।
नमोस्तु चर्चरी माही जैन, जो कि आठ साल की बच्ची है, वो आपके श्री चरणों में अपनी शंका रख रही है। हे गुरुदेव, मुनि महाराज तो अपने बाल अपने हाथों से निकाल लेते हैं, लेकिन जब नाखून बड़े हो जाते हैं तो वह किस प्रकार निकालते हैं, कृपया समाधान करें गुरुदेव।
जिस प्रकार बालों को किसी भी प्रकार के अस्त्र से अपने बाल नहीं निकालते हैं, इसी प्रकार से नख को भी नहीं। नख को जैसे गर्म पानी में फुला लेते हैं और हाथ से ही निकल सकते हैं, अथवा किसी पत्थर से घिस लेते हैं मुनिराज। किसी भी जो है अस्त्र आदि का जो भी है नेल कटर आदि का उपयोग नहीं करते हैं, वो पत्थर आदि से ही घिस करके अपने नख आदि को भी निकाल देते हैं। स्वाधीन की जिंदगी होती है और मुनिराज यह स्वाधीन की जिंदगी जीते हैं, किसी भी साधन से वो पराधीन नहीं होते। यह मुनियों की चर्या जो है उत्कृष्ट चर्या होती है, किसी भी साधन के अभाव में वो दुखी नहीं होते हैं, वो स्वाधीन जिंदगी जीते हैं, इसलिए कैंची, नेल कटर आदि इन सब का उपयोग नहीं करते हैं।